हाई गईस वेलकम टो माई चानल आज का जो डियाइवा है यह वन डे चालेंज है और जितनी भी सारी गंदगी है काला पन है एक दिन में खतम करेगा और यह बहुत ही इसके रिजल्ट जो है अमेजिंग है यह बनाने में जितना आसान है ना उतना ही ज़्यादा यह बनाने में जितना आसान है उतना ही ज़्यादा एफेक्टिव है यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे हातों पेर उपे वन डे चालेंज है यह अमेजिंगली वर्क करता है तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले हमेशे की तरह एक छोटी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है ना तो प्लीज एक लाइक जरू करा करें क्योंकि आपका एक एक लाइक मुझे बहुत जादा मोटिवेट करता है और भी अच्छे वीडियो देखने के लिए चानल को जरू से सब्सक्राइब करें तो चलिए स् स्कीन को लाइटन करने पे बहुत जादा हेलप करता है अगर आपकी स्कीन साघी से हो गई यह बेजांसी हो गई इसमों इए जान एड़ करता है और इसमों की सबसे ऐसे बीच क省षए में बहुत सारे फाइदे यह तो से 3 हमए प्लाक सिола को लेव मुट वैज ले लेगा थ को ले लिया है आच्छा गय अच्छ सबसे इंपॉर्टन चीज जो है बहुत जंसने बारीक नहीं करना है इसको दरदा से रखना है क्योंकि यह बहुत अच्छा काम करता है हमेरे सकीपर और सबसे अच्छी जो चीज जूसे है जितनी amount आपको required है एक से देड़ चमच के करीब जितनी भी amount आपको required है उतनी amount आपने ले लेनी है and then guys जो भी बच जाता है वो आपने जो है airtight jar में जो है बहुत time टाक आप इसको store भी करके रख सकते है आचा गई सबसे important चीज जो है जितनी amount में को required है तो उतनी amount का जो है मैं इस्तेमाल करूँगी और अगर आपकी skin जो है अगर बहुत जादा जो है टानिंग हो गई है डल सी हो गई है बेजान सी हो गई है तो यह remedy किसी वरदान से कम नहीं है आचा जी तो सबसे important चीज जो है कि यहाँ पर एक से देड़ चमच मैंने ले लिया है सबसे पहले मैंने एक empty bowl को ले लिया है and then जो है मैंने एक एक से देड़ चमच जो है जितनी amount में को required है उतनी amount मैं ने हाँ पर ले लिया है और मैं एक चीज आप लोगों को बताना पाउच आपने ले लेना है वन टाइम के लिए मैं बना रही हूँ तो एक कॉफी का पाउच जो है इनफ है अच्छा जी मैं आप लोगों के एक चीज़ और बता दू कॉफी जो है हमारी स्कीन की लाइटनिंग के लिए ब्राइटनिंग के लिए बहुत ज्यादा अमेजिंग आपकी डलनेस है टानिंग है वो कम्प्लीटली एक ही बार में इसे निकल जाने वाली है और मैं आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पर बता दू कि लेमन जो है इसमें तेजी से मैल काटने की सलाईयत होती है और उसके बाद जो है यहाँ पर मैं ग्लिसरीन को एड़ करूँ जो है मैंने ग्लिसरीन को ले लिया है हाफ चमत से भी कम को मैंने ग्लिसरीन को ले लिया है और अच्छी तरीके से हमने इसको मिक्स करना है और सबसे इंपोर्टन चीज जो है आप इसको बना के तीन दीन तक भी रख सकते हो अच्छा जी सबसे इंपोर्टन चीज जो मैंने बहुत ज़्यादा आसान है जितनी भी आप required amount है उतना अपने ले लेना है और अच्छी तरीके से जो है अपने हातों पे पैरों पे फेस पे फूल बॉडी पे आप इसका पीपसिंस कर सकते है जो इस जो है जितना भी टाना है डेट nutr जो है सन बन की वज़े से जो है बहुत जिद्धी से नीकलने का नाम नहीं लेती लेकिन इसको भी पहली ही बार में बहुत ही ईजी ली जो है निकाल देता है और मैं आप लोगों को बता दू कि जो हम पैरों में कई बार चकपल पैंटे हैं तो उसके भी जो निशान है वो बह यहां पर आप देख सकते हैं। और यह मैं बहुत इस्तेमाल पर्षा परिलेंश के इस्तेमाल पेजर्ट बहुत ही जादा अमेजिंग है। मैंने इसको पेरों पर इस्तेमाल किया था जो छोटी सी क्लिप इसमें एड़ किया है। और मैं आप लोगों को बता दू आप अच्छे बेंजिलर्ण पाने के लिए इसका इस्तिमाल वीक में आपने जरूर से करना है. दो बार घुने इसका स्तिमाल जरूर से करना है, और सबसे इंपोर्टन चीज अगर आपको बहुत ज़्याधा टाइनिंग हो रहा है, यह बहुत ज़्यादा जिद्धी सी टाइनिंग हो रखे वीक में आप जो है इसके अस्तिमाल तीन से चार बार भी कर सकते है इसके कोई भी साइड एफेक्ट नहीं है और सबसे इंपोर्टन चीज जो है यह बनाने में चीती ज़्यादा आसान है उतनी ही ज़्यादा एफेक्टिव है सारी चीजे जो है घर से आपको बहुत ही एजिली मिल जाएगी अगर ऐसा है तो फ्लीज लाइक ज़रू करा करें और भी अच्छी वीडियोज देखने के लिए चानल को ज़रू सब्सक्राइब करें थाच्छी आपको ज़रू करें एक जो सबस्क्राइब एक जाएगी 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 ज़रू करें